Hello friends, welcome to exam funda. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian states animals की, यानी जो भारत के 28 राज्य और 9 Union Territories हैं, उनके जो राजकीय पशु हैं, जो state animals हैं, उनको मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखें दोस्तों, और साथ ही साथ जो मैं trick बताऊंगा उससे आपको ईजीली याद भी हो जाएंगे। ये वीडियो जो है आपके सभी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो या बैंकिंग हो या स्टेट या सेंट्रल के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं। तो वीडियो की शुरुआत से पहले दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके इसलिए आप बेल आइकन ज़रूर दबा लें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। और जो Union Territory मैंने यहाँ पर छोड़ दी है उसे आप कमेंट में ज़रूर लिखें, उनके राजकीय पशु कौन से हैं वो सारी डिटेल आप खुद लिखें, ठीक। तो वीडियो के स्टार्ट से पहले दोस्तों पूरा देखें इस वीडियो को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश की। जो आंध्र प्रदेश का जो स्टेट एनिमल है वो है ब्लैक बक, यानी काला हिरण। जो काले हिरण की अगर हम बात करें तो ये कृष्ण मृग बहुसिंगा प्रजाति का होता है और ये भारतीय उपमहाद्वीपों में पाया जाता है और ये इकलौती जीवित जाति है, यानी बहुसिंगा प्रजाति की ये इकलौती जीवित जाति है। और इसका वैज्ञानिक नाम अगर हम बात करें तो इसका वैज्ञानिक नाम है एंटीलोप सर्वी कैप्रा, या फिर इसे भारतीय मृग के नाम से भी जाना जाता है। आमतौर पर भारत, पाकिस्तान, नेपाल में पाया जाता है और ये 1972 के जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की जो अनुसूची एक है, इसके तहत जो काला हिरन है इसका शिकार पूरी तरह बैन है, यानी निषिद्ध है। हिंदू धर्म में काला हिरन को काफ़ी पवित्र माना गया है और भारतीय और नेपालियों ने कभी भी इस मृग को इस मृग को कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो अगला जो आता है वो आता है मिथुन या गयाल। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है बॉस फ्रंटेलिस। ये मेनली अरुणाचल और नागालैंड का राजकीय पशु है, तो इसे याद रखें, ये मेनली अरुणाचल और नागालैंड का राजकीय पशु है। इसे गौर या बिसोन का वंशज माना जाता है और गौर जो होते हैं वो जंगली होते हैं, जबकि जो पालतू होते हैं उन्हें मिथुन या गयाल कहा जाता है। और जो अरुणाचल प्रदेश की जो जातियां हैं, निशी, आपातानी, गालो, ये सारी जनजातियां हैं, इनसे सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक रूप से ये काफ़ी गहरा इससे लगाव है। और ये काफ़ी बड़ा गौवंशीय पशु है जो कि भारत में, बांग्लादेश, म्यांमार और चीन के यूनान में पाया जाता है, ठीक। अब अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो अगला जो यहाँ पर आता है वो वन हॉर्न राइनोसेरस आता है, ठीक। दोस्तों मैंने पीछे जैसा आपको बताया मिथुन जो कि अरुणाचल और नागालैंड का राजकीय पशु है, अगर आप उसको trick से याद करना चाहें तो आप सीधे सीधे याद कर सकते हैं कि अरुणा की पसंद अरुणा की पसंद मिथुन। तो आपको ये इजीली याद हो जाएगा कि जो अरुणाचल और नागालैंड है, अरुणाचल और नागालैंड है, इसका जो राजकीय पशु है वो कौन है? आपको मिथुन या गयाल, ठीक। तो अगर हम यहाँ पर असम की बात करें तो असम का जो राजकीय पशु है वो होता है भारतीय गेंडा, एक सींग वाला गेंडा, और विश्व का चौथा सबसे बड़ा जलचर जीव है। और ये आमतौर पर इसके जो आवासीय क्षेत्र हैं इनके घट जाने के कारण ये भी संकटग्रस्त स्थिति में आ गया है, यानी रेड लिस्ट में इसे डाला गया है। ये भी धीरे धीरे लुप्त होता जा रहा है। मेनली भारत के असम में पाया जाता है, इसीलिए ये असम का राजकीय पशु भी है। नेपाल के तराई इलाकों में पाया जाता है और हिमालय की जो तलहटी नदियों वाले इलाके हैं यहाँ पर भी ये अच्छी खासी मात्रा में मौजूद है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें तो गौर, गौर जो है ये बिहार का राजकीय पशु है। मैंने पीछे आपको बताया मिथुन या गयाल, ये जो होते हैं गौर, वो गौर जो होता है वो जंगली भैंसा होता है, यानी जंगली भैंसे जैसे इनकी शरीर होती है, काफ़ी बड़ा होता है और काले लोम से ये ढका होता है, यानी काले लोम से आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से ढका होता है। इसकी सबसे ज़्यादा आबादी भारत में ही पाई जाती है। जंगली मवेशियों में सबसे बड़ा होता है और पालतू होने पर इसे गायल या मिथुन कहा जाता है। वैसे इसे गौरी गाय, बोदा और गवली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें तो जंगली भैंसा वाइल्ड वाइल्ड वाटर बफेलो, ये छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु है। रायपुर संभाग और बस्तर में मेनली पाया जाता है। और इसकी जो ये प्रजाति, मेन प्रजाति, इस कारण इसे राजकीय पशु छत्तीसगढ़ का कहा जाता है, क्योंकि इनका जो सिर होता है इस पे एक सफ़ेद निशान होता है और इससे पहले ये मध्य प्रदेश में पाए जाते थे। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये आता है गौर। गौर जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया है कि ये बिहार का राजकीय पशु है, साथ ही साथ ये गोवा का भी राजकीय पशु है। तो अगर आप इसको ट्रिक से याद करना चाहें तो सीधे सीधे ऐसे याद कर सकते हैं कि गौर से देखो, गौर से देखो गोवा बिहार, तो आपको ये इजीली याद हो जाएगा कि गोवा और बिहार का, गौर से देखो गोवा बिहार, ठीक, तो आपको इजीली याद हो जाएगा। नेक्स्ट अगर दोस्तों हम बात करें तो ये आते हैं एशियाई सिंह। एशियाई सिंह यानी शेरों को आप समझ गए होंगे कि ये गुजरात में ही, भारत में सिर्फ और सिर्फ केवल ये गुजरात में पाए जाते हैं। भारतीय शेर भी इन्हें कहा जाता है। और जो एशियाई शेरों की संख्या है ये बहुत ही कम बची हुई है, इसे भी रेड लिस्ट में रखा गया है। दोस्तों इन इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है पैंथेरा लियो पर्सिका, ठीक। तो गुजरात का जो राजकीय पशु है वो है शेर, एशियाई सिंह, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर नेक्स्ट आता है ब्लैक बक। ब्लैक बक का मैंने जैसे आपको बताया कि आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु होने के साथ साथ ये हरियाणा और पंजाब का भी राजकीय पशु है। तो आप इसे ट्रिक से ऐसे याद रख सकते हैं कि हापू हापो एंड बक। तो आपको ये याद रह जाएगा कि हरियाणा, पंजाब और आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु बक, ब्लैक बक, ठीक। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आता है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का जो राजकीय पशु है वो है स्नो लेपर्ड, बर्फानी तेंदुआ यहाँ का राजकीय पशु है। तो हिमाचल में हिम आता है, हिम जिसका मतलब स्नो होता है, बर्फ़ होता है, तो आपको इजीली याद रहेगा कि बर्फानी तेंदुआ यहाँ का राजकीय पशु है। इससे पहले जो इसका राज्य पशु था वो था कस्तूरी मृग। पर आप सिर्फ सिर्फ ये याद रखें कि हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु जो है वो स्नो लेपर्ड है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो इंडियन एलिफेंट, जो भारतीय हाथी हैं, ये तीन राज्यों के राजकीय पशु हैं, झारखंड, कर्नाटका और केरला, ठीक। इसके वैज्ञानिक नाम एलिफस एलिफॉस मैक्सिमस इंडिकस, ये इसका वैज्ञानिक नाम होता है। और जो एशियाई हाथियों की जो चार प्रजातियां हैं उनमें से एक है प्रजाति ये है और ये अधिकतम भारत में ही मिलती है, ठीक। अब अगर इसको ट्रिक से याद रखेंगे तो किस तरीके से रखेंगे, जा का के हाथी आया, ठीक, जा का के हाथी आया, तो इस तरीके से आपको याद रह जाएगा। झारखंड, कर्नाटका और केरला की जो राजकीय पशु है वो है इंडियन एलिफेंट। नेक्स्ट अगर यहाँ पे आता है दोस्तों सब बारहसिंगा। बारहसिंगा जो है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का ये राजकीय पशु है। तो अगर आप इसको ट्रिक से याद रखना चाहें तो इसे ये इस तरीके से याद रखें कि बारह के मध्य उत्तर, बारह के मध्य उत्तर, तो इस तरीके से आपको ट्रिक से याद रह जाएगा। मेनली इसे दलदल का मृग भी कहा जाता है। ये हिरण की एक जाति जो उत्तर और मध्य भारत में मेनली पाई जाती है, पाकिस्तान और बांग्लादेश से पूरी तरह विलुप्त हो चुकी है। बारहसिंगा जो होती है, इनकी जो सींग होते हैं इनमें कई सारी शाखाएं होने के कारण इसका नाम बारहसिंगा रखा गया है, जिसका कि अर्थ होता है बारह सींग वाला। मेनली दस से चौदह शाखाएं होती हैं और किसी किसी में ये बीस तक भी हो सकती हैं, ठीक। तो इसे याद रखें कि बारह के मध्य उत्तर, यानी बारहसिंगा जो है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो वो आता है इंडियन जायंट स्क्विरल या मलाबार जायंट स्क्विरल। ये जो है एक तरह की गिलहरी होती है और ये जो है ये महाराष्ट्र का राजकीय पशु है। इसे याद रखें कि ये महाराष्ट्र का महाराष्ट्र का राजकीय पशु है, ठीक। ये पूरी तरीके से शुद्ध शाकाहारी प्राणी होता है और इसे मूल निवासी के रूप में माना जाता है महाराष्ट्र के अंदर, ठीक। आगे चलते हैं दोस्तों, जो आगे आता है, आगे जो आता है दोस्तों वो है संगाई। संगाई जो है ये भी रेड लिस्ट में इस प्रजाति को रखा गया है और ये मणिपुर हिरण की तरह की दिखने वाली प्रजाति है। ये स्टेट एनिमल है मणिपुर का, मणिपुर का ये राजकीय पशु है। तो मणिपुर का राजकीय पशु याद रखें दोस्तों संगाई, ठीक। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है क्लाउडेड लेपर्ड, नियोफेलिस नेबुलसा इसका ये जो होता है मेनली ये क्लाउडेड लेपर्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो त्वचा होती है इस पर बादल की तरह पैटर्न बने होते हैं और इसीलिए इसे क्लाउडेड लेपर्ड का नाम दिया जाता है। ये मेघालय का दोस्तों, ये मेघालय का राजकीय पशु है और आई यू सी एन की रेड लिस्ट में इसे रखा गया है क्योंकि ये भी काफ़ी कम मात्रा में बचे हुए हैं। तो इसे याद रखें कि ये मेघालय का राजकीय पशु है। नेक्स्ट अगर हम चलते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पर आता है हिमालयन सैरो। हिमालयन सैरो जो है बकरी की तरह दिखने वाला जीव होता है और ये मिजोरम का जो है राजकीय पशु है। ये भी रेड लिस्ट में है क्योंकि इसकी शिकार कई ज़्यादा मात्रा में इसका शिकार किया जाने शुरू किया गया था मीट के लिए, यानी नॉन वेजिटेरियन जो लोग थे उन्होंने इसका काफ़ी ज़्यादा मात्रा में शिकार किया भोजन के लिए। इस कारण इसे रेड लिस्ट में रखा गया है दोस्तों। और ये हिमालय और ईस्टर्न साउदर्न बांग्लादेश में ये मेनली पाया जाता है। तो जो मिजोरम है इसका जो राजकीय पशु है वो कौन है दोस्तों? हिमालयन सैरो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर आता है सांबर। सांबर डियर जो है ये बारहसिंगा की तरह ही होता है दोस्तों। और ख़ास बात यह है कि ये दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाया जाने वाला एक बहुत ही बड़ा हिरण है। तो ये जो है ये उड़ीसा का जो है राजकीय पशु है, इसे याद रखें। पूर्ण वयस्क होने पर इसकी लंबाई 110 मीटर होती है और इसके भी सींग काफ़ी सुंदर होते हैं और 10 से 14 तक ये इनकी सींगों की संख्या होती है। मेनली जो नर होते हैं उनमें ये सींग पाए जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये आता है ड्रोमेडरी या फिर सोमाली कैमल या अरेबियन कैमल। जो ऊँट होता है वो आप जानते हैं राजस्थान में रेगिस्तान में पाया जाने वाला है ये पशु है, इसीलिए राजस्थान का राजकीय पशु इसे घोषित किया हुआ है। साथ ही साथ इसके मारने पर कम से कम एक साल की सज़ा भुगतनी पड़ती है राजस्थान में। तो राजस्थान में ऊँटों की संख्या तेज़ी से कर रही है, इसलिए भी इसके बचाव के लिए कई नियम बनाए गए हैं। तो जो ऊँट है वो राजस्थान का राजकीय पशु है। ठीक, आगे चलते हैं दोस्तों। आगे यहाँ पर आता है द रेड पांडा। इसे वैज्ञानिक नाम एलुरस फुल फुलजेंस के नाम से इसे जाना जाता है और ये स्तनपायी जाति का होता है। भालू के परिवार का सदस्य इसे माना जाता है। लाल पांडा होता है, ज़्यादा बड़ा शरीर नहीं होता, छोटा होता है और मेनली जो है ये सिक्किम का राजकीय पशु है। इसे याद रखें, ये सिक्किम में पाया जाता है मेनली, इसीलिए सिक्किम का राजकीय पशु है। असम और उत्तरी अरुणाचल में भी इसे पाया जाता है और ये चहकने और चूं चूं की आवाज़ करता है। 2008 के बाद से इसे लुप्त प्राय प्राणियों में डाला गया है, यानी रेड लिस्ट में इसे भी रखा गया है 2008 के बाद से।
नेक्स्ट हम बात करते हैं नीलगिरी थार की। नीलगिरी थार जो होती है ये भी बकरी की तरह होती है। इसे याद रखें, ये तमिलनाडु का राजकीय पशु है। नीलगिरी थार जो है वो तमिलनाडु का राजकीय पशु है और ये नीलगिरी पर्वत और पश्चिमी घाट के दक्षिणी भाग में रहने वाले जंगल जंगली प्राणी है। तो नीलगिरी में रहने के कारण ही इसे नीलगिरी थार नाम दिया गया है। जंगली बकरी या भेड़ से संबंधित ये प्रजाति है। इसकी बोलचाल में नीलगिरी साकिन या केवल साकिन के नाम से इसे जाना जाता है। ये भी रेड लिस्ट में डाली हुई प्रजाति है क्योंकि इसका भी शिकार काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो नेक्स्ट आता है वो है डियर, चीतल। चीतल जो है दोस्तों ये तेलंगाना का तेलंगाना का यहाँ पर राजकीय पशु है। तो इसे ये याद रखें कि ये तेलंगाना का राजकीय पशु है। इसे याद रखें, जो चीतल है वो तेलंगाना का राजकीय पशु है। इसका जो शरीर होता है ये हल्का लाल भूरे रंग का होता है और उस पर सफ़ेद सफ़ेद धब्बे होते हैं, ठीक। पचहत्तर सेंटीमीटर तक ये लंबे होते हैं और ये भी रेड लिस्ट में डाला हुआ जीव है। आगे आता है यहाँ पर दोस्तों, वो आता है पायरे लीफ मंकी। ये बंदर की एक प्रजाति होती है दोस्तों और ये त्रिपुरा, जो त्रिपुरा है ये त्रिपुरा का राजकीय पशु है। तो यहाँ पर याद रखें कि जो बंदर है, आप बंदर के हिसाब से भी याद रख सकते हैं कि जो फायरेज लीव बंदर हैं ये मेनली जो पत्ते खाते हैं, यानी ये पेड़ों की एक तरीके के जो पेड़ होते हैं त्रिपुरा में पाए जाते हैं जो टेम्पल्स वगैरह के आसपास, वहाँ पर ये उनकी पत्तियाँ खाते हैं, इसलिए इनका नाम पायरेज लीफ मंकी रखा गया है। तो ये त्रिपुरा के राजकीय पशु के रूप में घोषित किए हुए हैं। तो त्रिपुरा के राजकीय पशु के रूप में पायरे लीफ मंकी को घोषित किया हुआ। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो अल्पाइन मस्क डियर, ये काले रंग के हिरण होते हैं और ये जो है हिमालयन के जो तलहटी है वहाँ पर ये मेनली पाए जाते हैं और ये उत्तराखंड के, याद रखें जो अल्पाइन मस्क डियर हैं ये उत्तराखंड के राजकीय पशु हैं। तो इसे याद रखें कि उत्तराखंड के राजकीय पशु हैं काले हिरण। याद आप सिंपल वे में याद रख सकते हैं, काले हिरण, अल्पाइन मस्क डियर। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल का जो राजकीय पशु है दोस्तों वो है फिशिंग कैट। एक बिल्ली होती है पर ये मेनली जो होती है ये मछलियों का शिकार करती है वहाँ की झीलों और नदियों में से, इसलिए इसे फिशिंग कैट कहा जाता है। बाकी होती बिल्ली ही है। ये वेस्ट बंगाल का राजकीय पशु है, ठीक। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो अगला आता है डुडोंग। ये डुगोंग एक तरीके की मछली होती है पर इसे समुद्री घोड़ा भी कहा जाता है। जो डुगोंग है ये हजारों वर्षों से तेल और मांस के लिए इसका शिकार किया जाता है। इसमें से तेल भी निकलता है दोस्तों। तो ये अंडमान और निकोबार आइलैंड है, जो अंडमान और निकोबार है इसका राजकीय पशु है। तो इसे याद रखें, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है कि जो डुगोंग है, ये डुगोंग है, ये अंडमान और निकोबार का राजकीय पशु है।
नेक्स्ट अगर यहाँ पर आता है दोस्तों, नेक्स्ट आता है चंडीगढ़ का जो इंडियन ग्रे मंगूज होते हैं, नेवले, ये चंडीगढ़ के राजकीय पशु हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, याद रखें कि चंडीगढ़ का राजकीय पशु है इंडियन ग्रे मंगूज, नेवला जो होता है वो चंडीगढ़ का राजकीय पशु है। अगला अगर हम बात करें दोस्तों तो डोमेस्टिक याक, याक आपने देखा होगा, इस तरीके का बेल होता है जो कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए मेनली ये लद्दाख में काम में लिया जाता है। तो लद्दाख जो है यूनियन टेरिटरी, जिसे हाल फिलहाल में जम्मू और कश्मीर से अलग करके दोनों को यूनियन टेरिटरी बनाया गया है। तो जो लद्दाख है ये लद्दाख का राजकीय पशु है। ठीक दोस्तों, तो लद्दाख का जो राजकीय पशु है वो कौन है? याक, डोमेस्टिक याक। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है बॉस ग्रुनेनिन्स। ठीक, अब दोस्तों ये जो मेन मेन थे ये सारे मैंने आपको बता दिए हैं। अब जो जो यूनियन टेरिटरी यहाँ पे छूटी है वो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें, वो सारी कमेंट में आप एक एक लिख सकते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर हुआ, दमन और दीव, दमन और दीव का याद रखें कोई भी राजकीय पशु नहीं है, मैंने यहाँ पर आपको बता दिया। बाकी जो बचा हुआ है वो आप ज़रूर कमेंट में लिखें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब आने वाले सारे वीडियो आपके लिए स्टैटिक जीके की वीडियो होने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।